वैशाख महात्म्य का उन्नीसवां अध्याय। श्वेत देव कहने लगे, रे वैशाख महात्म्य का फल और भी सुनो। पचासी देश में राजा भूमि यश का पुत्र पुरुयश नाम का अत्यंत ही पुण्यात्मा बुद्धिमान था। पिता मरने पर वे राजा बना। धर्म पूर्वकता प्रति पर राज्य करता, परंतु पूर्ण जन्म से उनके जलदान नहीं किया था। इस कारण उसके तब और संपत्ति नष्ट हो गई थी। इस प्रकार उनकी बलहीन और देखकर उनके कई शत्रु राजाओं उस पर आक्रमण कर दिया। बेचारा राजा परास्त होकर उसके पतिव्रता रानी कुछ साथियों के सहित ही पर्वत की एक एक ऐसी ही गुफा में छिप गए जिनका रास्ता कोई नहीं जानता। राजा बड़ी ही व्याकुलता से वहाँ तिरपन वर्ष व्यतीत किए। उन राजा के मन में ये चिंता हुई कि मेरे जन्म और कर्म के शुद्ध हुए मैंने जन्म के अच्छे कुल में लिया, परंतु न जाने मेरे ये पुरुषार्थी कहाँ गए। मैंने ऐसा कौन सा पाप किया जिससे ये घोर दरिद्रता परा राज्य हुआ और वनवास में दुख सहने पड़ रहे हैं। इस प्रकार से राजा अपने गुरु के स्मरण कर, करने लगा। तब राजा के स्मरण करते हुए मुनीसर राज यज उपास जनक नाम वाले आकर उपस्थित और वनवास की दुखी सा राज्य चिन्हहीन और वह मार्गों में न जाने वाला राजा थोड़ी देर चुप और खड़ा रहा और रोता हुआ उनके चरणों में गिर पड़ा। तब दोनों मुनिवर को पकड़कर राजा उठाया। उसे पश्चात ही राजा ने वन में वन में पुष्पों की विद्यते की उनकी पूजन किया। जब वह ये दोनों बैठ गए थे तब राजा बड़ी नम्रता उनके प्रश्न किया, महाराज, मैंने जन्म जो कोई क्षत्रिय पितरों के देवताओं के पूजन भी करता है, पाप से डरता है, प्राणियों के दयावान गुरु की भक्ति प्रीति रखने वाला है, फिर क्या कारण है ऐसा दरिद्रता हो गया मेरा ये सबको कोष नष्ट हो गया, शत्रुओं के मुझको ही जीत लिया, वन के वासी अकेला क्यों रह रहा हूँ, मेरे पुत्र पौत्र भाई बंधु कोई नहीं रहा, निष्पापी होकर ही राज्य कर रहा हूँ, फिर भी मेरे राज्य में अकेला क्यों पड़ पड़ा गया पड़ गया, इसका कारण आज विस्तार पूर्वक मुझसे कहिए। राजा ऐसे वचन सुनकर थोड़ी देर तो सोचकर वे दोनों मुनिराज उपार्जन को कहने लगा, हरे राजन, अपने ही दुख के कारण सुनो। पहले तो दस दस जन्मों में तू अत्यंत ही घोर पापी वेदता रहा। दस जन्मों के तो ही बड़ा कठोर हृदय व्यर्थता जन्म धारण और प्राणियों के वध करने की यमराज की तुल्य था। तब दसवें जन्म का तू ही तू ही गौड़ देश में गया, अपने गोरों के बुरे कर्मों के लगा हुआ यात्रियों के निर्दय कष्ट किया करता था। उसी समय धूप व्याकुल दो बड़े ही धनवान वेश्या वेद वेगादंग के जाने वाले कर्णवर्णों के नाम वाले मुनिवर वहां आए। उनकी आता देखकर तू धनुष बाणों को लेकर उनका रास्ता रोककर खड़ा हो गया। फिर उसे एक वैश्या मारकर तूने सब धन छीन लिया। तब उसने दूसरे मारने लगा तो समस्त द्रव्य वही घास फूस में फेंक कर डर डर के मारे भाग गया और कृष्ण मुनिवर व्याधता के हाथ में मारे जाने की भय व्याकुलता मूर्छा जाकर पृथ्वी पर गिर पड़ा गिर पड़ा। ऋषिवर ने पूछा, वेश्या के धन कहाँ छिपाया? फिर एक गड्ढे में पानी उसके हाथ मुंह धोए, उनकी मूर्छा आ गई और इस तरह के कारण उसके पंखे की हवा करने लगा। मुनि ने कहा, अरे जब तक मैंने इस वन में सहजता हूँ तब तक तुम्हारे किसी का भय नहीं है। निर्दय मनुष्य सदा ही सुखी रहते हैं तथा तुम्हारे ही कटे वस्त्रों के टूटे बर्तनों को लेकर क्या करूँगा? तुम केवल यही बताओ कि वेश्या का धन कहाँ छिपाया। यदि ठीक नहीं बताओगे तो तुम्हें मार डालूंगा। कृष्णों के बोला, हे विष्णु के वेश्या का धन तो इन वृक्षों में फेंक दिया गया, स्वयं इधर भाग गए। और व्याधा ऋषि ने कहा, तुम निडर होकर ही सूर्य सुख पूर्वकता यहाँ से चले जाओ। यहाँ से थोड़ी दूर पके हुए तालाब निर्मल जल है, वहाँ से जल पीकर फिर अपनी ही थकान दूर कर अपने स्थान को चले जाओ। तब राजा कर्म कर्मचारी वैष्णव के रुदन सुनकर तथा पाँव की खोज देखते हुए इधर आएंगे, इसीलिए तू ही तुम्हारे साथ ही नहीं चल सकता। ये पंखा ले जाओ, उनकी हवा कुछ कुछ गर्मी कम हो जाएगी। इस प्रकार से पंखा लेकर ग्रहण वन में चले गए। यद्यपि तुमने कार्यवश अपनी सेवा की है, परंतु वैशाख मास के ही प्रचुरता धूप में तुम्हारे दया का कोई सेवा परिणाम स्वरूपता तेरा ही जन्म विशाल राज्य वंश में हुआ है। यदि तेरी इच्छा सुख, राज्य, धन, धान्यता, लक्ष्मी, स्वर्ग और संयुक्ता मुक्ति पाने की है तो बैसाख युक्ता धर्म करो, तुमको संपूर्ण सुख प्राप्त हो जाएगा। इस मास का नाम माधव मास है। इस दिन से तुम तत्कालों की ब्याही गो और ब्राह्मण को दो, इससे तेरे कोष भर में जाएंगे। क्षत्रिय दान तुमसे राज्य की प्राप्ति होगी। विभजी स्नान करके माधव माघव और भगवान की पूजन करो। दीप प्रतिमा का दान तेरी विजय होगी। यदि तेरी इच्छा है अपने समान पुत्रों की हो तो तू प्राणियों के हित में प्याऊ लगवा। हे राजन, ऐसे बैसाख युक्ता धर्म करने से समस्त लोगों के वंश में हो जाओगे। इतना ये दोनों ही कुल पुरोहितों के यत और उपाजकों के अपने अपने घर को चले गए। जहाँ परिक्रमी और राजा कुल पुरोहितों के लिए कथा अनुसार बैसाख युक्ता धर्मों के भगवान की पूजन करने लगा, जिससे प्रभाव से ही राजा अपनी बची हुई सेना को लेकर प्रजा से नगरी प्रवेश किया। इस प्रकार राजा पुरु यशों में अपना खोया हुआ सारा राज्य पुनः प्राप्त कर लिया। वैशाख महात्म्य उन्नीसवां समापन।